जो अक्सिजन सपोर्टेट बेड हैं उसमें 10 लीटर प्रती मिनट की दास से सप्लाई होने चाहिए जो आईसीव बेड हैं उसमें 24 लीटर प्रती मिनट की साथ से सप्लाई होने चाहिए तो जितने बेड हमारे पास हैं ऑक्सिजन सपोर्टेट बेड और आईसीव बेड इनके लिए हमें एक सो पैंसट द्रस्मलब एक आठ मेट्रिक टन ऑक्सिजन चाहिए अभी जो पेड अकोपाइड हैं जो भरे हुए हैं उनके लिए हमें लगभग जो है एक सो तीस मेट्रिक टन चाहिए और अभी हमें जो उपलब्ध है वो 126 मेट्रिक टन जो है और पांच मेट्रिक टन जो है जो हमारे हॉस्पिटल हैं वहाँ पर जो प्लांस लगए हैं उससे उपलब्ध हो रहा है और बहुत सीव जो है जो और हॉस्पिटल में लगने हैं प्लांस उससे हमें चार मेट्रिक टन उपलब्ध हो जाएगा भारे सरकार में जो एलोकेशन दिया है हमें वह है 183 मेट्रिक टन लेकिन इसमें एक दिकत यह है कि इसमें हमारा साथ मेट्रिक टन जो है वो प्रदेश से बाहर से है और ये 40 मेट्रिक टन जमसेदपूर से है लिंडे के प्लांट से जारखन राजी में और 20 मेट्रिक टन ये बंगाल से है दुर्गापूर से अब इसके लिए हमें बारक कंटेनर्स चाहिए जो हमें उपलग होने चाहिए क्योंकि वहां से आने में करीब 26-27 गंटे लगते हैं तो लगातार सप्लाई जारी करने के लिए बारक कंटेनर्स चाहिए आज हमें दो कंटेनर उपलग हुए हैं और शुक्रबार तक यह उमीद है कि हमें चार कंटेनर और मिल जाएंगे तो अभी जो इस्थिती है वो जितने पेसेंट अभी हैं उसे साथ से तो ठीक है आगे आने वाले समय में ऑक्सीजन सप्लाई कि हमें जो वक पड़ेगी और जो बाहर से लाट्मेंट किया है वो भी आउ सकता उसकी पड़ेगी कि लगातार आप उर्थी होती रहे इसमें ये ये कमी पूरे देश में हैं सिर्फ हमारे यह नहीं है मरी तो जो कैपेसिटी है वो एक लाग से अधिक वैक्सिनेशन पर डे किये लेकिन उतने डोज हमारे पास उपलब नहीं है और हमने भारत सरकार को यह लिखा है कि राज सरकार अगर बाहर से डारेक्ट इंपोर्ट कर सकती है तो उसके भी हमें जो है अनुग्यां दी जाए यह मोबाइल मोबाइल टेस्टिंग वैंस के जो है और एपी रिक्वेस्ट फर प्रोपोजल दिये गए हैं और बहुत जल्दी जो है वह हम फाइनलाइज करेंगे और यह जो दूरस छेत रहें वहां ही मोबाइल टेस्टिंग वैं जाएगी ताकि ग्रामीन व्यक्ति जो है उनको अपने सर निकट यह सुधाई मिल पाएं